आप सभी साथियों का हमारे YouTube channel AK design solution में स्वागत है। तो साथियों, आज हम चर्चा करेंगे वीडियो के अंदर जो हरियाणा में कला अध्यापकों की जो पोस्ट का एग्ज़ाम हुआ था 31 जनवरी को, उसका रिज़ल्ट आ गया। और रिज़ल्ट के बाद के अंदर जो डॉक्यूमेंट verification के लिए बुलाया है, उसके अंदर क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए और शेड्यूल जारी किया है, उसके बारे में विस्तार से इस वीडियो के बारे इस वीडियो में बताएंगे। तो सभी साथी अंत तक वीडियो पर ज़रूर जुड़े रहें, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। तो देखते हैं क्या-क्या गाइडलाइन है। तो साथियों, 22 फरवरी 2021 को एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आया था। तो इसके अंदर टोटल जो अभ्यर्थी थे वो थे 10,845 और एग्ज़ाम दिया था लगभग इकहत्तर परसेंट, सतहत्तर सौ के करीब जो अभ्यर्थी थे उन्होंने एग्ज़ाम दिया था। ने 21 पेज की ये जो नोटिफिकेशन जारी की है, इसके अंदर उन सभी सफल अभ्यर्थियों के रोल नंबर डाले हैं जिनको डीवी के लिए बुलाया है। और डीवी की जो डेट है वो एक जनवरी से, सॉरी, एक मार्च से तीन मार्च तक की है। और इसमें कौन-कौन से रोल नंबर वालों को कब कब बुलाया है ये हम बताएंगे। तो इसमें टोटल जो नंबर वो पेज हैं वो 21 पेजेस हैं। तो लास्ट में देख लेते हैं इसमें क्या जारी किया है 21 नंबर पेज पे, साथ में क्या-क्या लेके जाना है आपको। तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें साथियों। तो जो पेज नंबर 21 है देख लेते हैं 21 पे क्या है। लगभग जो साथी पास हुए हैं वो लगभग पास हुए हैं 3131 साथी जो हैं पास हुए हैं। टोटल जो साथी हैं वो 3131 पास हुए हैं। और एसएससी ने जो डेट जारी की है वो 1 मार्च 2021 से 3 मार्च 2021 ताऊ देवीलाल स्टेडियम के अंदर सेक्टर 3 पंचकुला के अंदर इनको बुलाया है शेड्यूल के अकॉर्डिंग। और साथ में क्या-क्या लेके जाना है, साथ में आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और set of attested copy of all document, जो भी उस टाइम आपने एग्ज़ाम फिल किया था, तो उस टाइम जो एग्ज़ाम फिल किया था, जो आपकी क्वालिफिकेशन थी हाई क्वालिफिकेशन, वो भी आपने साथ में लेके जाना है, वो भी ओरिजिनल। और जैसे मैट्रिक का सर्टिफिकेट हो गया और 12th का हो गया, आर्ट एंड क्राफ्ट का डिप्लोमा हो गया। अगर उस टाइम आपने बी ए, एम ए या कोई भी हायर क्वालिफिकेशन आपके पास थी तो वो भी साथ में लेके आनी है। बी सी का सर्टिफिकेट, एस सी का सर्टिफिकेट और डोमोसाइल। एच एस एस सी ने एक दूसरा नोटिफिकेशन 23 तारीख को जारी किया था, उसके अंदर शेड्यूल डाला था कि 1 से 3 तारीख तक आपको जो डॉक्यूमेंट लेके आने हैं, 2 सेट लेके आने हैं, 2 set copies of scrutiny form, और स्क्रूटनी फॉर्म फिल करके आपको ऑनलाइन डाउनलोड करना है, वो साइट से, एसएससी की साइट से डाउनलोड करना है और उसको बड़ी ध्यानपूर्वक पढ़ना है और उसके अंदर फिल करना है। तो अभी नेक्स्ट हम आपको बताएंगे कि वो कैसे फॉर्म फिल करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट साथ में लेने हैं। तो देखो, submit 2 copies of scrutiny format, 2 set लेके जाने हैं। मैं तो कहता हूँ आपको सेल्फ अटेस्टेड 3 सेट होने चाहिए आपके पास, जिसके अंदर plus two, sorry matric, plus two, diploma और बी ए, एम ए जो भी आपने आगे हायर क्वालिफिकेशन कर रखी है वो, बी सी का सर्टिफिकेट, एस सी का सर्टिफिकेट और डोमोसाइल हरियाणा रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट। तो ये जो हमारा फॉर्म है, सबसे पहले इसके अंदर देख लेते हैं क्या है। डेट ऑफ पब्लिकेशन, तो 20 जुलाई 2006 को इस ये पब्लिक, पब्लिश हुआ था। ये एसएससी ने विज्ञापन जारी किया था 6 2006, कैटेगरी नंबर 22। तो इसमें एक सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो बात है वो है क्लोजिंग डेट 21 अगस्त 2006। आपको बता देता हूं दोस्तों कि 21 अगस्त 2006 से पहले अगर आपकी डिप्लोमा और या इसके इक्विवेलेंट कोई सर्टिफिकेट है आर्ट एंड क्राफ्ट का, वो मान्य होगा और 21 अगस्त के बाद का कोई भी सर्टिफिकेट आपका मान्य नहीं होगा। ये अपने जांच कर ले अपने सर्टिफिकेट के अंदर। तो इसके आगे देखते हैं, रोल नंबर आपको फिल करना है इसके अंदर। सबसे पहले दो सौ छियासठ हज़ार समथिंग जो भी आगे, आपकी रोल नंबर है वो फिल करना है। उसके बाद में नेम ऑफ कैंडिडेट है, नेम ऑफ कैंडिडेट ये मैं तो कहता हूँ कि सारे के जितने भी हैं ये कैपिटल लेटर में आप फिल कीजिए इसको। उसके बाद में फादर नेम और रिजर्वेशन कैटेगरी जो भी आपकी general, B C A, S C A जो भी है आपको फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। उसके बाद में ये फिल करने के बाद में आपको क्या करना है, मैट जो सीरियल नंबर स्टार्ट हो जाते हैं यहाँ पे फर्स्ट सीरियल नंबर पे आपको करना है matriculation from Haryana school education board और an equivalent qualification recognised by the Haryana education department. तो आपकी मैट्रिकुलेशन है, यस पे आपको करना है। कब ये डेट ऑफ इशू हुई, आपकी जो डीएमसी है उसके नीचे दिया हुआ होता है। इशूइंग अथॉरिटी कौन थी, इशू अथॉरिटी अथॉरिटी होती है, ये हमारा भिवानी बोर्ड आ जाएगा इसके अंदर। डॉक्यूमेंट सीरियल नंबर आपको फिल करने हैं। उसके बाद में आपको सिर्फ ओनली यस करना है। Knowledge of Hindi up to matric standard. उसके बाद में अपनी जो एज है वो यस और नो वाले जो कॉलम के अंदर ही आपको इसके सामने थ्री नंबर के सामने फिल करना है, जो भी आपकी एज है। अब if age relaxation, अगर आपकी एज क्लेम करने योग्य थी उस टाइम का, सॉरी उस टाइम जो आपकी एज थी वही फिल करनी है। उस टाइम अगर आपकी एज ज़्यादा थी, जो क्राइटेरिया अठारह से बयालीस, तो एस सी बी सी वाले इसको क्लेम कर सकते हैं। बाद में है four number column domicile of Haryana, इसके अंदर यस, अगर आप हरियाणा से बिलोंग करते हैं तो यस आएगा, अदर स्टेट से है तो नो आएगा। उसके बाद में फिफ्थ नंबर जो कॉलम है two year diploma and craft examination conduct by the Haryana industrial training department और an equivalent qualification recognised by the Haryana education department. अगर आपने हरियाणा से जो डिप्लोमा कर रखा है आर्ट एंड क्राफ्ट का, तो उसकी जो आपने date of issuing issuing authority कौन है, डॉक्यूमेंट सीरियल नंबर, वो सारे आपको फिल करने हैं। उसके बाद में सिक्स नंबर जो ऑप्शन है हायर क्वालिफिकेशन का, अगर आपके पास उस टाइम जब फॉर्म फिल किया था बीए, एमए या अदर क्वालिफिकेशन है तो आप वो इस पर फिल कर सकते हो। सेवन नंबर के अंदर है मार्क्स, आपने जो हायर क्वालिफिकेशन के अंदर जो आपने मार्क्स थे ऑब्टेन किए हैं वो वाले, और मैक्सिमम कितने उनकी परसेंटेज, ये फिल करनी है। एट नंबर में आपको कुछ नहीं करना है, ये फॉर ऑफिस यूज ओनली, ये एसएससी की जो भी है जहाँ पे documents securtiny करेंगे वो आपको लिखेंगे यहाँ पे एलिजिबल या not eligible. और सबसे नीचे है declaration only by the candidate, तो इसके अंदर उसके ये डिक्लेरेशन देने के बाद में उसके नीचे आते हैं total number of document attached zero two, आपने इसके साथ में जो भी डॉक्यूमेंट लगाए हैं उनका नंबर लिखना है आपको जीरो टू वन। और नीचे है टोटल पेजेस अटैच्ड, तो उसके साथ में जो अटैच करने हैं, अटैच किए हुए हैं वो कितने हैं, जीरो टू जितने भी हैं फाइव सिक्स सेवन वो करने हैं। उसके बाद में दोस्तों आपको बताता हूँ कि आपको आपके जो रोल नंबर है उसको कितने से कितने तक को बुलाया गया है।
तो एक तारीख को रोल नंबर दो सौ छियासठ हज़ार आठ से दो सौ छियासठ हज़ार पैंतीस सौ छः यानी टोटल नौ सौ छत्तीस कैंडिडेट को उस पहले दिन बुलाया गया है। और उसके बाद में दो तारीख को रोल नंबर दो सौ छियासठ हज़ार पैंतीस सौ सात से दो सौ छियासठ हज़ार उनहत्तर सौ पाँच तक टोटल एक हज़ार चवालीस कैंडिडेट को दो तारीख को बुलाया है। और लास्ट डेट तीन तारीख को रोल नंबर दो सौ छियासठ हज़ार उनहत्तर सौ आठ से दो सौ छियासठ सौ दस तीन सौ पचासी टोटल कैंडिडेट हो गए ग्यारह सौ इक्यावन कैंडिडेट को तीन तारीख को बुलाया है। और साथ में जो डॉक्यूमेंट लाने हैं वो हैं दो सेट हैं, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होने चाहिए, दसवीं बारहवीं आर्ट एंड क्राफ्ट का diploma, B A M A etcetera जो भी आपकी हायर क्वालिफिकेशन है। उसके बाद में एस सी बी सी का सर्टिफिकेट, डोमोसाइल, एक आईडी प्रूफ लाना है जिसमें आधार कार्ड हो, डीएल हो, वोटर कार्ड हो एटसेट्रा जो भी है डॉक्यूमेंट साथ लाने हैं। और सेल्फ अटेस्टेड जो आपका सिक्योरिटी फॉर्मेट है वो होना चाहिए। और इसके बाद declaration only by the candidate, और इसके नीचे लिखा हुआ है total number of document attach zero one two, मतलब जो भी आप अटैच कर रहे हो डॉक्यूमेंट इसके साथ में दसवीं बारहवीं डिप्लोमा, बीसी का सर्टिफिकेट और डोमोसाइल पाँच ये हो गए। अगर आपके पास कोई और है तो वो छः, तो जीरो से छः हो जाएगा, अगर कोई और है तो जीरो से सात हो जाएगा। तो नीचे वाले में ऐसे ही करना है आपको, पेज नंबर लगाने हैं वो कितने हैं, तो एप्लीकेशन फॉर्म और वो केस जीरो से सात हो जाएंगे। Signature of candidate with date लिखना है आप, आपको। और इसके साथ में ही आपको best of luck in advance सफल अभ्यर्थियों को जिन्होंने डीवी क्लियर किया है और इंटरव्यू के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो चैनल पर बने रहने के लिए दिल से आभार और जय हिंद, जय भारत।